हेलो दोस्तों, आज से स्टार्ट हो जाता है हमारा नया साल 2024 और हर एक नए साल के मौके पे हर एक व्यक्ति चाहता है कुछ ना कुछ चेंजेस करना, हर एक कंपनी भी चाहती है कुछ ना कुछ नए अपडेट लाना। वहीं पे गूगल ने भी एक बहुत बड़ा अपडेट ला दिया है जिसकी सहायता से आप चाहें तो अपने मोबाइल को बहुत आसानी से computer या Laptop से कनेक्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने Laptop को मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे इस प्रकार के कनेक्शंस के लिए आपको ना ही किसी डेटा केबल की जरूरत पड़ने वाली है और ना ही आपको किसी भी इंटरनेट की आवश्यकता पड़ने वाली है। और ये कार्य करके आप बहुत सारे कार्य भी कर सकते हैं, जैसे कि आप कई लोग आपस में file ट्रांसफर कर सकते हैं, आपस में बहुत सारे Laptop मोबाइल को कनेक्ट करके आपस में file को भी ट्रांसफर किया जा सकता है। वहीं पे अगर आप चाहते हैं कि आपके मोबाइल की छोटी स्क्रीन है उसको आप बड़ा करके देखना चाहते हैं तो ये बहुत आसान तरीका होता है। आपको अपने मोबाइल को Laptop से कनेक्ट करना है, उसके बाद मोबाइल की सारी चीज़ों को उस पर ट्रांसफर करके वहां पे मिरर करके बड़ा देख सकते हैं। ये भी बहुत आसान तरीका होता है। और अगर आप चाहते हैं कि अपने Laptop के बीच में और कम मोबाइल के बीच में आसानी से file को ट्रांसफर करना, तो भी आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई डेटा केबल या इंटरनेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वैसे तो ये तरीका करने के लिए आपको पहले से ही मोबाइल के अंदर अपडेट मिलता है जो कि होता है nearby share, और आप मोबाइल से मोबाइल के बीच में ही क्या है file ट्रांसफर कर सकते हैं nearby share का यूज करके। और ये आपको आसानी से मोबाइल के अंदर मिल जाता है। हर एक मोबाइल के अंदर ये पहले से ही अपडेट मिलता है, इसलिए आपको कोई इसको इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन nearby share से आप जो है अपने Laptop के बीच में और मोबाइल के बीच में file शेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा अभी तक कोई भी जो है सॉफ्टवेयर मोबाइल Laptop के लिए उपलब्ध नहीं था। लेकिन गूगल ने अब ऐसा अपडेट ला दिया है और गूगल ने ऑफिशियल जो है लॉन्च कर दिया है एक ऐसा एप्लीकेशन जो कि आप अपने Laptop के अंदर इंस्टॉल करके उस सॉफ्टवेयर को और मोबाइल के अंदर तो पहले से ही मिल जाता है, और उन दोनों को आपस में कनेक्ट करके बहुत आसानी से Laptop और मोबाइल के बीच में file को ट्रांसफर कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे और भी तरीके होते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन होते हैं जिनका यूज करके भी आप अपने मोबाइल और Laptop के बीच में आसानी से वायरलेस तरीके से file को ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन वहां पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, जैसे कि बहुत सारे एप्लीकेशन आपको खरीदने पड़ते हैं या बहुत सारे ऐसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होते हैं जिनको यूज करने से आपके Laptop या आपके मोबाइल के अंदर वायरस आ जाते हैं। लेकिन ये जो nearby share है ये Android के थ्रू जो है प्रोवाइड कराया जाता है और गूगल ने ऑफिशियल जो है इसको लॉन्च किया है, इसलिए इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप बहुत आसानी से इसको यूज कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में देखेंगे कैसे इसको यूज करना है, कैसे इंस्टॉल करना है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारे हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
तो बिना देर किए करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। तो सबसे पहले हम आपको मोबाइल के अंदर दिखा देते हैं कि ये आपको कहाँ पे मिलेगा। इसके लिए आपको मोबाइल में जाना है। सिंपल से ऊपर जब ऐसे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा यहीं आपको मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता थोड़ा सा इधर साइड में चले जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको यहाँ पे nearby share करके ये देखो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। ये आपको मोबाइल के अंदर पहले से ही मिल जाता है, इसलिए आपको मोबाइल के अंदर इसको कोई इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब इसके बाद यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं कि कैसे आप जो है अपने Laptop के अंदर इसको यूज करेंगे। Laptop के अंदर यूज करने का बहुत आसान तरीका है, आपको सिंपल से कोई भी क्या है ब्राउजर ओपन कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पे अपने मोबाइल के अंदर से अब आते हैं Laptop पे, वहाँ पे कोई एक ब्राउजर, तो यहाँ पे हमने क्या एक ब्राउजर ओपन किया, इसको मिनिमाइज कर देते हैं। यहाँ पे आपको सिंपल से टाइप कर देना है nearby share. जैसे यहाँ पे आप nearby share टाइप करते हैं तो यहाँ पे आप ये पहले ही देख सकते हैं जो कि आपको दिख रहा है। वैसे तो ये माइक्रोसॉफ्ट की सहायता से भी आप कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट की सहायता से करने के लिए आपको जो है एक ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे एक phone link का ये ऑप्शन या लिंक टू विंडोज का ऑप्शन ये दिखाई देता है। इसकी सहायता से भी आप आसानी से अपने मोबाइल और Laptop के बीच में file को ट्रांसफर कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार अवश्य वीडियो देख लीजिए, जहां पे आप चाहें तो phone को भी कर सकते हैं, हर एक कार्य कर सकते हैं। डिटेल से मैंने वीडियो बनाया है। अभी हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप जो है अपने मोबाइल और जो है phone के बीच में जो nearby share का यूज करके file को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो पहली लिंक आपको मिल रही है nearby share for Windows, इसके ऊपर आपको सिंपल से क्लिक करना होता है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने क्या है, इसका एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ये ओपन होता है तो आप देख सकते हैं पहले यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पे आप डाउनलोड यहीं से करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। अगर आप इसके विषय में पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोबाइल को Laptop से कनेक्ट किया जा सकता है, या आप आसानी से क्या है इसको जो यहाँ से यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार से ट्रांसफर विद ईज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो यहाँ पे आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, सिंपल से यहाँ पे डाउनलोड जो ऑप्शन यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऊपर सिंपल से क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉल इधर आ चुका होगा। तो यहाँ पे हम जाते हैं साइड में और डाउनलोड के ऊपर क्लिक करते हैं। तो जहां पर भी मैंने डाउनलोड करके रखा वो file यहाँ पे आ चुकी है। आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्ट शो इन फोल्डर पे क्लिक कर सकते हैं या इसी के ऊपर दो बार टाइप करेंगे। तो मैं यहीं पे सिंपल से क्या है इसके ऊपर दो बार क्लिक करता हूं तो इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो है मैंने एक photo आपको दिखा दिया जिसमें आपको लिख के आ रहा होगा do you want to allow this app make to changes your device. तो यहाँ पे हम सिंपल से क्या यस के ऊपर क्लिक करेंगे, आपको भी यस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे यस के ऊपर आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है, जो कि 11 सेकेंड 9 सेकेंड दिखा रहा है। बहुत ही सिंपल और छोटा एप्लीकेशन होता है, इसलिए बहुत फास्ट ये वर्क करता है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग 10% लगभग हो चुका है हंड्रेड परसेंट। जैसे यहाँ पे एक कंप्लीट होता है फिर हम आपको आगे की चीज़ें दिखाते हैं। और ये file ट्रांसफ़र के लिए मैंने कई एप्लीकेशन और भी बताए हैं, जैसे कि पावर मिरर की सहायता से आप ये file को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है जिसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, जहां से आप चाहें बहुत आसानी से कर सकते हैं सभी कार्य को। और ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो मैं यहाँ पे कार्य कर रहा हूँ, जो भी अपने मोबाइल को यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, ये मैंने जो है आप पावर मिरर की सहायता से ही किया है। इसके ऊपर मैंने डिटेल से वीडियो बना दिया है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। अभी यहाँ पे मेरी file लगभग इंस्टॉलेशन चल रही है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नीचे जो है अभी यहाँ पे आ चुका है। तो ये इस प्रकार से आया था, मैं इसको यहाँ से एक बार कट कर देता हूँ। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रॉब्लम आपको शो कर, कर रहा है, installation failed nearby better together needs to administer privilege to install. अब ये प्रॉब्लम जो आती है इसका सॉल्यूशन किया कैसे जाता है, इसके ऊपर हम थोड़ी सी बात करते हैं। तो यहाँ पे पहले सबसे पहले यहाँ पे जो सर्च नीचे दिखता है इसमें हम क्लिक करते हैं। यहाँ पे नियर बाय सर्च कर लेना है फ्रॉम गूगल। तो इसके ऊपर आप जब क्लिक करेंगे यहाँ पे अगर साइन इन का ऑप्शन पूछता है तो आपको सिंपल से यहाँ पे साइन इन कर लेना होगा। तो यहाँ पे हम क्या है एक अकाउंट को अपना सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे आप भी कोई अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, उसके साथ साइन इन कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, साइन इन कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं सक्सेसफुल क्या है, साइन इन हो चुका है। इसके बाद अब यहाँ पे हम अगर पुनः जाते हैं तो यहाँ पे आपको वही सिंपल से एक बार सर्च कर लेना है। तो मैं यहाँ पे नियर बाय जैसे यहाँ पे सर्च करता हूँ तो यहाँ पे नियर बाय अगर आप देख सकते हैं nearby share करके आ चुका है ऑप्शन। तो यहाँ पे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो साइन इन हो चुका है और यूज विदाउट एन अकाउंट, तो मैं यूज करना चाहता हूँ तो साइन इन मैंने कर ही लिया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से आपको दिखाई देता है। आप चाहें तो इसमें डन यहाँ पे आप पूछ रहा है तो यहाँ पे आप सेटअप बाय नियर बाय करना होता है। तो इसमें क्या है, सेंडिंग file का ऑप्शन है, ठीक है, रिसीविंग file जो भी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे डन के ऊपर हम क्या करते हैं, सिंपल से क्लिक कर देना है। तो डन के ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं ओपन हो जाता है। वो जो प्रॉब्लम आती थी बस उसमें प्रॉब्लम यही थी कि आपने क्या है अभी इसमें साइन इन नहीं किया था, बस सिंपल से साइन इन कर लेना होता है और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि to share turn on Bluetooth, तो ब्लूटूथ आपको क्या है ऑन करना पड़ेगा। तो मैं सिंपल से यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ से मैं पहले अपने Laptop का ही ब्लूटूथ ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, ब्लूटूथ ऑप्शंस पे जाते हैं, इसको यहाँ पे ऑन कर देते हैं। और यहाँ पे हम अपने मोबाइल के अंदर भी जाते हैं और आपको ब्लूटूथ ऑन करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ को मैंने ऑन कर दिया है और ये दोनों ब्लूटूथ को आपस में कनेक्ट भी करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्ट हो चुके हैं। यहाँ पे हम डन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे ये दोनों हमारे कनेक्ट हो चुके हैं आपस में हैं। अब हम यहाँ पे देखते हैं हम क्या क्या कार्य कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले सिस्टम नोटिफिकेशन और ऑफ है, तो यहाँ पे आप चाहे सेटिंग पे क्लिक करके काफ़ी चीज़ों को यहाँ से आप सेटिंग को ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कौन सी ऑन करना चाहते हैं, क्या ऑफ करना चाहते हैं, तो जो भी चीज़ें यहाँ से चाहे आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन अगर ऑफ करना तो यहाँ से आप ऑफ कर सकते हैं। सबके सब नोटिफिकेशन क्या है यहाँ से ऑफ हो जाएंगे। तो मैं अभी क्या करता हूँ, इसको ऑन ही रखता हूँ। यहाँ से बैक पे आ जाते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सिंपल से आपको रिसीव फ्रॉम कॉन्टेक्ट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे रिसीव फ्रॉम एवरीवन का ऑप्शन है, रिसीव फ्रॉम कॉन्टेक्ट्स है, रिसीव फ्रॉम योर डिवाइस है, डिवाइस हिडन। तो यहाँ पे भी काफ़ी चीज़ें हैं और मैनेज कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है। तो सिंपल से पहले हम यहाँ पे ये सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जो डिवाइस नेम है नरेश कुमार पीसी, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से बहुत आसानी से इस नेम को चेंज कर सकते हैं। और सेव रिसीव file कहाँ पे होंगी उनका अगर पाथ चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सिंपल से जाना है और मैं यहाँ पे पाथ को पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो वीडियो के ऑप्शन पे जाते हैं और यहाँ पे एक नया फोल्डर ही हम क्रिएट कर लेते हैं nearby share. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं nearby share. यहाँ पे एक हमने नया फोल्डर क्रिएट कर लिया है जिससे सारी file जो भी वहाँ पे हम शेयर करेंगे वो सभी file यहाँ पे आ जाएंगी। तो यहाँ पे nearby share यहाँ पे आपको सिंपल से क्या कर देना है, लिख देना है और इस फोल्डर को यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और चेंज के ऊपर क्लिक कर देते हैं, जिससे आप देखो ये फोल्डर क्या यहाँ पे चेंज हो चुका है। डिवाइस विजिबिलिटी पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप चाहे डिवाइस को दिखाना चाहे दिखा सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन है योर डिवाइस नो वन, सभी चीज़ें यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम बैक पे आते हैं। इसके बाद यहाँ पे है सेंड यूजर्स या डायग्नोस्टिक है और अबाउट nearby share, यहाँ पे अगर पढ़ना चाहते हैं तो इसके विषय में पढ़ सकते हैं। ये कॉपीराइट गूगल के द्वारा प्रोवाइड किया गया है जो कि बिल्कुल सिक्योर है। अब हम देखते हैं इंस्टॉल करने के बाद आपको कैसे आपस में कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने का तरीका क्या, सबसे पहले यहाँ पे हम जाते हैं nearby share को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे nearby share को ओपन करेंगे, इसके बाद अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई ऑप्शन नहीं कनेक्ट है। इसके बाद आपको सिंपल से मोबाइल के अंदर जाना होगा। मोबाइल में जो nearby share होता है इसको यहाँ पे ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद यहाँ पर भी आपको क्या है अपना डिवाइस सेलेक्ट करना होगा और इसमें भी आपको क्या यहाँ पे डिवाइस सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे हम जाते हैं, यहाँ पे रिसीव फ्रॉम योर डिवाइस के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे और मोबाइल में और यहाँ पे जीमेल आईडी दोनों की सेम होनी चाहिए। तो मोबाइल में यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने योर डिवाइस किया है, डन के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे डन के ऊपर आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ टाइम देखते हैं, कुछ ही समय में क्या हो यहाँ पे सिलेक्ट या कनेक्ट हो जाते हैं। अगर नहीं होता है तो आपको यहाँ पे रिसीव फ्रॉम कॉन्टैक्ट का ऑप्शन कर सकते हैं या रिसीव फ्रॉम एवरीवन के ऊपर क्लिक करेंगे, कीप मोड का ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम सिंपल से अभी क्या करते हैं, रिसीव फ्रॉम योर डिवाइस के ऊपर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे एक बार nearby share के ऊपर क्लिक टाइप करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों की जीमेल आईडी आपको क्या है सेम दिखाई दे रही होंगी। जब जीमेल आईडी दोनों की सेम होती है तो यहाँ पे हम सिंपल से क्या करते हैं, एक यहाँ पे फाइल्स का ऑप्शन पहले सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर शेयर का ऑप्शन यहाँ, तो ये file सेलेक्ट करते हैं, ओपन के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्शन हमारा क्या है स्टार्ट होने लगा है, क्योंकि जो दोनों की जीमेल आईडी सेम है तो इस प्रकार से जो भी यहाँ पे शो कर रहा। अब इसके ऊपर आपको सिंपल से ओके के ऊपर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्शन दिखा रहा और मोबाइल के अंदर भी यहाँ पे देख सकते हैं कनेक्शन आ चुका है और सेंड file क्या है सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे आप चाहें तो व्यू के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे व्यू डाउनलोड का ऑप्शन आएगा मोबाइल में, यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं या डायरेक्ट ये देखो मोबाइल के अंदर भी मेरे file आ चुकी है।
जो कि मैंने वहाँ पे file अभी ये देखो किया था, इसको ओपन गैलरी के साथ कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये file जो यहाँ पे सेम है, ऐसे यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो मोबाइल से कैसे इसमें शेयर करना है, इसके लिए आपको क्या है, अपने मैं कोई एक छोटा सा वीडियो ही ले लेता हूँ। डाउनलोड पे जाते हैं, यहाँ पे एक वीडियो है, इसको मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे शेयर का ऑप्शन है, शेयर के ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शेयर नियर बाई का ऑप्शन ऊपर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको सिंपल से टाइप करना होता है। यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अभी आपका कोई भी जो डिवाइस होगा यहाँ पे लुकिंग करने लगेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल के अंदर भी ये Laptop मेरा शो करने लगा है। अब यहाँ पे सिंपल से आपको क्या करना है, यहाँ पे इसी के ऊपर आपको टाइप करना है। जैसे टाइप करेंगे यहाँ पे आप देखेंगे file क्या है, सेंडिंग होने लगी है। यहाँ पे देख सकते हैं file यहाँ पे अभी आ भी जाएगी। जैसे कि यहाँ पे योर दिखा भी रहा है कि सेंडिंग file, जैसे यहाँ पे file सेंड हो जाती है आपको यहाँ पे आ जाएगी। ये देख सकते हैं तो बहुत आसानी से जो कि एक सौ मतलब वन दशमलव सेवन एम बी की थी जो कि यहाँ पे file सेंड हो रही जो कि आपके Laptop के अंदर। तो ये बहुत आसानी से Laptop के अंदर क्या है, आप अपने मोबाइल से भी file को शेयर कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा, जैसे होता है यहाँ पे डन के ऊपर आ जाएगा। आप अगर और कोई file सेंड करना चाहते हैं, जैसे कि इस file को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, शेयर पे जाते हैं, यहाँ पे nearby share के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या है वो चीज़ यहाँ पे आ जाएगी। देखो मेरा Laptop आ चुका है, यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे file क्या है अगेन आपकी क्या है यहाँ पे शेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे देखो जा रही है। और इसके लिए मैं अपना इंटरनेट भी देखो यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ, क्योंकि अब इंटरनेट की मुझे कोई ज़रूरत नहीं। देखो इंटरनेट को ऑफ भी कर देते हैं तो अभी file यहाँ पे देखो शेयर हो रही है। तो इस प्रकार से आप जो है अपने मोबाइल से Laptop के अंदर बहुत आसानी से शेयर कर सकते हैं। अगर आपको Laptop से इसमें शेयर करना, पहले सिंपल से यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे सिलेक्ट कोई file करना है, मैं file पे चला जाता हूँ। file में आप चाहें तो कोई वीडियो, जैसे ये file मैं यहाँ पे सिंपल से ले लेता हूँ, या आप चाहें वीडियो में भी जा सकते हैं। तो वीडियो के अंदर मेरे बहुत सारे यहाँ पे वीडियो हैं, तो मैं वीडियो को भी कोई सिलेक्ट कर सकता हूँ और उनको भी यहाँ पे आप शेयर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम आते हैं, ये अभी देखो वहाँ से शेयर किया था, ये देखो file मेरी nearby share में आ चुकी है। अब मैं अगर यहाँ से पुनः शेयर करना चाहूँ तो इसको ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है और ये मेरा डिवाइस है, इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक क्या है अब यहाँ से file जो है मेरे मोबाइल के अंदर शेयर होना स्टार्ट हो चुकी है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं रिसीव का ऑप्शन आ चुका है। तो इस प्रकार से आप जो है अपने Laptop से मोबाइल के अंदर भी file को बहुत आसानी से शेयर कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.7 के बी की एम बी की है, जो कि बहुत जल्द ही क्या होती है यहाँ पे शेयर हो जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेती हैं। तो इस प्रकार से आप चाहें तो अपने मोबाइल से Laptop के अंदर बहुत आसानी से फाइल्स को शेयर कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ नई जानकारी के साथ में, जब तक के लिए धन्यवाद।